हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rishabh Kapoor websofttutorials dot com से। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि python में कौन-कौन सी data types होती हैं। फ्रेंड्स python में पांच तरह की data types होती हैं। सबसे पहले है नंबर्स, फिर है string, list, tuple और Dictionary. मींस ये पांच data types होती हैं python में। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको पहले नंबर्स और string की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूंगा और नेक्स्ट वीडियो में आपको उसको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा। फ्रेंड्स पिछले वीडियो में हम नंबर्स के साथ वर्क कर रहे थे, जैसे हम लिखते थे पहले एज इक्वल टू 27। तो मैं बोल रहा था कि यहाँ पे हमारे को python में लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि मींस नंबर के अंदर इंटीजर कैटेगरी में आता है या फ्लोट में आता है, लेकिन कहीं ना कहीं तो ये अंदर स्टोर होता है कि मींस अगर हमने एज लिखा है 27, ये इंटीजर टाइप है, या अगर हमने सैलरी लिखा है 1000.0, ये फ्लोट कैटेगरी में है। मीन्स हमें लिखना नहीं पड़ता, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर ये स्टोर ज़रूर होता है। लेकिन अगर आप इसको, अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे टाइप ब्रैकेट्स और ब्रैकेट्स के अंदर सिंपल हम वेरिएबल का नाम लिख देंगे एज। तो आप देखेंगे क्लास इंट मीन्स ये इंटीजर टाइप है। अगर मैं ऐसे टाइप सैलरी लिखता हूँ तो आप देखेंगे ये आ गया फ्लोट, क्योंकि ये डेसिमल के साथ था तो ये फ्लोट है, ये विदाउट डेसिमल था तो ये इंटीजर है। मीन्स अगर किसी के साथ कोई डेसिमल नहीं है तो वो इंटीजर वैल्यू होती है, अगर किसी के साथ डेसिमल है तो वो फ्लोट वैल्यू होती है। मीन्स इस तरह से इंटरनली ये स्टोर जरूर होता रहता है कि इंटीजर टाइप है या फ्लोट टाइप, लेकिन आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसी तरह से जैसे मैं लिखता था नेम, आपको पता है अगर हम डबल कोट्स या सिंगल कोट्स में लिखेंगे तो वो string टाइप होगी, वो string होता है। अगर हम इसकी भी टाइप चेक करना चाहते हैं, मैं लिखता हूँ नेम, तो आप देखेंगे string S T R, means ये एक string टाइप है। मीन्स इस तरह से आप आ, अगर आप किसी की वेरिएबल की टाइप चेक करना चाहते हैं तो वो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये तो मैंने थोड़ी सी इंट्रोडक्शन दी थी इन data types के बारे में। आने वाले वीडियोस में हम एक हर एक डाटा टाइप को डीपली कवर करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको स्ट्रिंग्स के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स अगर आपके जहन में अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के बारे में अपडेट मिलते रहें, और मेरे वीडियोस को लाइक और सब शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।